दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे स्टॉक की बात करेंगे जो कि काफ़ी तेजी के साथ ग्रो कर रहा है। अगर वहीं इस कंपनी के फंडामेंटल की बात करें, कंपनी के टेक्निकल व्यू की बात करें, तो सब कुछ एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल में आपको डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे पेनी शेयर से रिलेटेड। तो देख लेते हैं इस कंपनी के सबसे पहले फंडामेंटल के डिटेल को। आप देखेंगे इस कंपनी का जो साइज है वो सिर्फ 23 करोड़ का है। वहीं अगर इस कंपनी के 52 वीक हाई और लो की हम बात करें तो ग्यारह रुपए का इस कंपनी ने लो बनाया था, 52 वीक हाई इस कंपनी का 25 रुपए का रहा है। कंपनी के करंट प्राइस की बात करें तो सोलह रुपए नब्बे पैसे पे आज यह कंपनी क्लोज हुआ है। अगर इस कंपनी के आरओई की बात करें तो आप देखेंगे 147% का डिटेल आपको देखने को मिलेगा, जबकि आरओसीई की बात करें तो 195% का डिटेल यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। कंपनी फुल्ली डेप्ट फ्री है, ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री आपको देखने को मिलेगा। अगर वहीं इस कंपनी के एक और स्ट्रॉन्ग पॉइंट की बात करें तो इस कंपनी का प्रमोटर्स होल्डिंग जो कि 73.5% के साथ बने हुए हैं। कंपनी के अगर हम बात करते हैं इन्वेंट्री के तो 0.15 करोड़ का डिटेल आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। तो देखते हैं इस कंपनी के और डिटेल को। अगर इस कंपनी के बुक वैल्यू की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिटेल यानी 740 रुपए का डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जबकि अगर इस कंपनी के पी की बात करें तो 21.1% का डिटेल आपको यहाँ देखने को मिलता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के पिछले एक सालों का चार्ट देखेंगे तो आप देखेंगे यह कंपनी इस रेंज के ऊपर नहीं निकल पा रहा था अभी तक, यानी कि यह कंपनी अपने 50 डीएमए को ब्रेक नहीं कर पा रहा था। इस बार इस कंपनी ने इसको ब्रेक भी किया और इसके काफी ऊपर भी निकल चुका है। आप देखेंगे इससे पहले भी यह कंपनी 2 से 3 बार ट्राई किया था लेकिन उसको ब्रेक नहीं कर पाया था। इस बार जब इस कंपनी में एक बड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिल रहा है तो इस कंपनी में एक बड़ा टारगेट भी आपको देखने को मिल रहा है। इस कंपनी का जो अगला रेजिस्टेंस लेवल बनता है वो बनता है 200 डीएमए का लेवल। कंपनी जैसा इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकलेगा तो इस कंपनी में एक बड़ी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। डीएमए का जो लेवल है वो है सत्रह रुपये सत्तर पैसे का। कंपनी जैसे इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में आपको 20 से 22 रुपए का अगला टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग भी इस कंपनी में इन्वेस्टेड हैं वो अगर शॉर्ट टर्म के लिए उन्होंने Invest कर रखा है तो अपना stop loss daily to daily continue करते रहें। और जिन लोगों ने इसमें लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया है वो सबसे पहले बिजनेस को एनालाइज कर लें, पोर्टफोलियो को देख लें, उसके बाद इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के डिसीजन लें। अगर इस कंपनी के नाम की बात करें तो आप देखेंगे Evoq रेमेडीज लिमिटेड। अगर इस कंपनी की बात करें तो इस कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिलता है, तो बिल्कुल आप इस कंपनी को होल्ड करके चल सकते हैं। जो लोग फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं सबसे पहले अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर लें, सबसे पहले अपने रिस्क को एनालाइज कर लें, उसके बाद ही किसी भी पेनी शेयर को बाई करने की सोचें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.